तो अम लूग क्या पढ़ रहे थे लास्ट वीडियो में आपने पढ़ा होगा इंडियस 38 के कुछ points जैसे कि उसकी scope के बारे में आपने पढ़ा होगा उसकी मेंनिंग के बारे में आपने पढ़ा फिर आपने recognition प्रिंसिपल के बारे में पढ़ा सथ all कि यह आपको पास कअ पड़ेगा कि इनिश्व, लिकॉवमिशन के लिए ओने पांच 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 पार्ट में वालिट को डिवय दिवाएंड कहा है कि लोक ऑकश तरीकह से आ सक्थें पहला तरीका जिस्ट में था पिरचेस करके Correct साथ purchase करना सकते हो purchase और required करके दूसरे तरीका क्या था purchase required हो गया government grants के थरू आप ले सकते थे आप business combination के थरू ले सकते हैं आप self generate कर सकते हे सरते हैं और आप उस्वक कर सकते है तो इसमें हमने बात कर लिए purchase gov pages and date하면 RAW एक्षेंज के initial issnl recognition के के दो कॉइंट सूँके बाद हम लुग क्या करें movimento गए एक चीज एक उसके बाद करेंगे सब्सीक्वेंट रिगोंट्निटनिशन इनिजिल क्या आता है सब्सीक्वेंट रिगो है हम से कवर किया जाएगा तो इन सारी बातों कोई स्टार करते हैं आप सभी फ्यूचर चार्ड एकॉंटेंस का आपके अपने यूट्यूब चानल पर सवागा थे जिसका नाम है क्लियर से एक्जाम्स और हमारा विजन है तो हेल्प अप्रिवन क्लियर से एक्जाम्स बाइप वाइ अगर हम बात करें बिजनेस कॉम्बिनेशन और सेल्फ जनेरेटेट का पहले उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो अगर हम बात करें बिजनेस कॉम्बिनेशन कंपनी है और रहे कमपनी यह पी लिम्टीट और यह एक क्यों लिम्टएट ठीक है। सबसक्रथ एक ऐसके भूख स्टूर्द यहां रिकॉर्ट करेगा जी हां रिकॉर्ट करेगा एट फेर मेली क्या इसके यहां जो रिसर्च और डिवलब्मेंट हो के रखी है वो रिकॉर्ट करेगा यह जी हां यह रिकॉर्ट करेगा तो इसमें क्या क्या पॉइंट्स हम लोग डिसकस करें आए कि करके हम बात करते हैं कि जब एक एंटिटी दूसरे एंटिटी को अक्वार करता है तो क्या-क्या चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए या फिर क्या-क्या चीज़ें हमें कि समझनी चाहिए पैनी चीज़ गुडविल जैसे कि आपने पढ़ा होगा पहले भी मर्जर में अमल्गमिशन में तो जो आता है पर्चस कंसिडरेशन के अलभा नेट इस नेट ऐसे और पर्चसी डिरेशन के डिफरेंस को गुडविल ने ट्रांसफर करते हैं तो गुडविल भी रिकॉगनाइज बिलकुल गुडविल क जो रिकॉंडाइस किया जाएगा अधल स surpr के इसका इंडेशन थुक्त ऐसा ग्ण॥ैट बिजंस कंसिडरेशन का इस ने क्या होता है कम प्रकॉन्पेरिंग हम लोग पर्चस कंसीडरेशन को कंपेर करते हुए् higher order नेसिंट जून। प्लXT ने रहे हैं और प्रकुस इस हैं अलब आपके पास इतना माल है अगर हम थोड़ा बहुत ज्यादा दे रहे हैं तो यह गुद्विल उस तरीके से रिकॉगनाइज होगा जिसका हम लोग बात करें जब हम इंडियास 103 पढ़ेंगे बिजनस कॉंबिनेशन के चाप्टर में ठीक है यह गुद्विल रिकॉनाइज होगा इंटेंजिवल एसेट जो अक्वार होगा सपोज कर यह आप इंटेंजिवल एसेट उसके बुक्स का अक्वार कर रहे हो अगर वो उसमें कंडिशन ही कि उसको डेफिनिशन आप इंटेंजिवल एसेट क्वालिफाई करना पड़ेगा डेफिनिशन ओ इंटेंजिवल एसेट उसको क्वालिफाई करना ही पड़ेगा अगर नहीं करेगा तो फिर नहीं होगा अगर करेगा तो उसको रिकॉर्ट करेंगे फेर वैल्यू उस दिन की मतलब आप जब कोई यह ऐसे डूसरे कमपनी से अक्वार करते हो दाट इव नीड टुचेक यूव इंटेजवल एसे भी या नहीं मतलब उसके बुक में था या निया वुट ड़जन्ट में कर सेंज आप अपनी दूप में जब रिकॉर्ड करो तो स्की मीनिंग को चेक करो डेफिनेशन ओफ ब्लब कोई टन्वील घ्राइब रहा है नहीं क्या ऐसा हो सकता है कि आपके बुक में यूची बुक में कोई लेएक सो नहीं कर रहा है य critics नहींılar एक रिक्षा नहीं फियर देंट वैसे अमदॉंहीं याइख hépt फिर रिकॉर्ड नहीं किया तो क्या आप अपने बुक में रिकॉर्ड कर सकते हैँ ठीक 혁ण वही आपका एफ ए फאלू पर रिकॉर्ड हो गई यह भी कैने का बना कि उसके रिकॉर्ड नहीं करें है । क्यों कंपनी आप एक्वाइर करो तो संब वह सारी रिसर्च करके रखी हुई है तो क्या वो आप आप उसको जब ऐक्वाइर करोगे तुसको क्या लाइज करो गिन रिसर्च कॉप इंटेंज्वेल एसेट की तरह अक्वाइर करोगे ठीक है and यह रिकॉर्ड होगा फियर वैलु के भाइने को मतलब भी है कि सब्बोस कर एक और गनाजेशन में रिसर्च चल रहा है तो इस आपके लिए देखा जाया तो इंटेजिब लाइसे आप एक्सफेंस पर उस रिसर्च को ताप एक्सफेंस बूक नहीं कर सकते लेकिन जो चीजें आएंगी रिसर्च की जो नॉलिज ह क्या होगा कोई पेटेंट के लिए अपलाई क्या होगा तो वह सारी चीजें आप इंटेजिब लाइसे की तरह रिकॉर्ट करेंगे एक फेर वाइलू लेकिन उसके बाद आपके और्गनाजेशन में जो एक्सफेंसेज होगे वह काप्टलाइज नहीं होंगे समझ किजीए वह बुखना आपके बुख में उसके बाद आने वाली जो भी खर्चे है उसको आप टेलाइज नहीं करोगे तो ऑई रिपीट रिसर्च उसका किया हुआ उसके बुख में वह जब आपके बुक में आगा तो उसको आप क्या लाइज कर सकते हैं लेकिन जिब other expenses होगा तो आप उसको capitalize नहीं करेंगे तो इन विल बुक्ट इन दाट विल बुक्ट इन पी एन एंट ओके फिर आता है बिजनेस कॉम बेडिशन क्लीर होगी अगर मैं है आपको फिरसे बता दो है about हुआ बहुत इजी है यह दो इनके बुक में कोई इंटे हटे सटोः कोई धो आ formaszer या दॉक्ल कोई इसकोड करने सलगाए के पहल करांगा ठेस एक्री कोछाद कर हिसिए सबगे एंवे कह दूझा करकला घोट बट अब कर परचा होगा वह नॉट कैपिलाइज होगा पॉफेक्ट यह होगा आपका बिजनस कॉम्बिनेशन बहुत चोटा सा पॉइंट है बट समझना जरूरी फिर आता है अगला सेल्फ जनेरेटेट का दूप ही है लास्ट इसेल्फ जनेरेटेट इंटेंग जीविल एसेट्स आपने क्या सेल्फ जनेरेट के सब उसके लिए आपने अपना ब्रैंड जनेरेट किया जैसे टाटा का ब्रैंड है आपने कोई मास्टर हैड मास्टर है टाइटेल जैसे की पेपर का टाइटल होता है टाइम्स आफ इंडिया दी हिंदू दे हिंदूस्तान टाइम्स तो यह सारी क्यों के टाइटेल गुडवील आप सेल्फ जनेरेट किये आपके और्गनाजिशनी गुडवील है आपके मिठाई के दुकान है आपके आहां से ही बहुत फेमस आपका गुडवील बहुत तगड़ा कि वह उनके आहां से लाओ मिठा एक दम अच्छा फ्रेस ताज़ा और रजीज होगा तो इ अंधेवल असेक्स रिकॉर्ड नहीं होते हैं यह सारे ब्रैंड मास्टर एटेटिश गुड्वील ओके क्यों नहीं होते हैं क्योंकि रिकॉम्टिशन प्रिंसपटल जो है वो क्वालीफाई नीकलता हैं पहला रिकॉमिशन प्रिंसपल क्या था फूच्छ एक्नोमिक बेन यह रिकोंगेशिंट पेंसिपल फेल कर देता है रिकोंगेशिंट प्रिंसिपल एकिन्टिस्टू अगर टेस्टो फेल कर गया एक इसको आप रिकांड नहीं गर सकते हैं फिर आगे बढ़ता है है और जो है अदर अधर अधर सेल्ब जनेटेड talkin' other self-generated ndangible assets का क्या हो और वो रिकॉर्ड होगो, other self-generated assets will be recorded कुछ पॉइंट से उसमें जो कि आपको ध्यान देना चाहे, इसमें दो phase होका self-generate जो आप करते हैं, मतलब सब्कू narration आप रिसेर्च एंड डिवलोप्मेंट में मिन्दव आप सबूस कर या पेटेंट लेते हो जैसे अपल का कंपनी है हर साल कई कितने हंडेट स्वेटेंट रजिस्टर कराते हैं सब तो वही केस है यहां पे भी अगर आप एकस्पेंडिशन कर रहे हो डिरिंग रिसेर्च और इक हुआ डिवलोप्मेंट歌 फ्रें सब्चार बातार हो जैसे कि कोई चmail और आप बना रहे हैं तो उस केस में क्या होगा पहले पहले concept की बात करते हैं एक्सपेंस द्यूरिंग रिसर्प्ट कि इस फेज में क्या होगा रिसर्स फेज में जो आपने खर्चा किया है जैसे रिसर्ट करेंग है की करी गये लिज दु的是 बिसर्च आपनी नौलेज ग훈क्रिया है PI इसफिप खरियर नौलेज आप अपलाई कर सकते हैसे कि यह चीज़ों में अपह। कि जैसे कैसा हो सकता है टेकनिकल नौलेज हो सकता को भी बिल्गर को तो बहुत सारी चीज़े हो सकते हैं, मतलब आप research कर रहे हो तो बहुत सारे आपने knowledge गेन किया है, तो हम लोग बात कर रहे हैं, expenses during research, तो क्या ये capitalized होगा, जी, ये capitalized नहीं होगा, दो phases है, research and development की, एक research का phase है, और एक development का phase है, इसमें आप ग्यान लेते हो, gaining knowledge, this is not going to be capitalized, not capitalized, बिल्कुल नहीं होगा, capitalized, R&D करो, research करो, research तो आप कोई जरूरी नहीं किया आप उस्से intangible asset बनाऊगे, that is your research expense, वो तो research का एक expense है, तो ये खर्चा कभी भी capitalized नहीं होगा, कभी भी capitalized नहीं होगा, और जो development का expense है, ये capitalized होगा, expenditure on development, आपने ज्यान हासिल कर लिया, knowledge कर लिया, तो आप उस चीज़ को जब आप डेवलप करने चाहते हो, तो वो चीज़े आप को, मतलब उस चीज़, वो चीज़ आप क्या करोगे, capitalized करोगा, तो बेसिक सा नॉलेज अगर समधा जा तो R नहीं होगा, capitalized, decapitalized होगा, and that is what the, that is what is capitalization in the case of the self-generated, कुछ इसमें आपको बात याद रखनी चाहिए, कि जब यह following conditions satisfied होगे, तभी वो consider किया जागा कि development phase में, आप बोलो ना development में capitalized होगा, लेकिन आप कैसे मानोगे कि वो development में है, है, how you will assume कि यह research नहीं है, development है, तो following conditions are to be satisfied, तो आप मान लोगी कि यह एक development phase में चला गया, जैसे, टेक्निकल, feasibility is estimated, is estimated, मतलब टेक्निकल, feasibility, उसकी समझ में आगी, यह technology यह है, और यह तरीके से काम हो सकता है, इतना मेरा फायदा हो सकता है, intention to complete such intangible asset, आपकी पूरी intention है, कि आप इसको intangible asset बना करोगे, यह कोई software आप बना रहो, तो आपकी पूरी intention है, यह complete करना है, तो करना है, amount can be measured for future economic benefits, future economic benefit क्या हो सकता है, उसका amount measure किया जा सकते है, और वो possibility भी होनी चाहिए, possibility of future economic benefits from such intangible asset, उससे आपको possibility लगे कि हमको बना के कोई फायदा होना चाहिए, मतलब बना रहो, बिना फायदे के लिए बना होगे, तो that will not be capitalized, कुछ future economic benefit मिलना चाहिए, और वो identity feeble होना चाहिए, ऐसा मत बना देना कि कहीं बेच भी न पाओ, मतलब sell कर सकते हो उसको, so technical feasibility, intention to compete, amount can be measured, possibility of FEB और identifiable, ये दो चीज़ तो आपको समझ में पहले सी हा, capable of shell होना चाहिए, और FEB होना चाहिए, technical feasibility, technical feasibility हो, कि भाई कहां use हो सकता है, कहां नहीं हो सकता है, और intention to compete हो, ऐसा नहीं कि आदा दूरा छोड़ के चले जा, आपकी company अगर उस पर काम कर रही है, तो उसको पूरा करना चाहिए, अगर इसमें से कोई एक भी condition पिट गई, so that will be research, आपका future economic benefit आप estimate नहीं कर पा रहा हो, कोई flow नहीं future economic benefit का, identifiable नहीं है, या फिर हो technical feasibility उसकी नहीं, intention to complete नहीं, तो that will be research, not the development, development होने के लिए, आपको इन सारी conditions को satisfy करना पड़ेगा, that is, technical feasibility, intention to complete such intangible assets, amount can be measured for future economic benefit, possibility of FEBs, identifiable, that means sell, किया जा सकता है, capable for sell, तो following condition आप satisfy करो, research करो, कोई दिक्कत नहीं, आराम से करो भाई, साहब, हम कैसे माल नहीं कि आप development में चला गया, ये पांच condition जब आपको लगी कि satisfied हो रहा, तो आप समय लोगी development phase में आ गया, development phase में आते ही, उसको capitalize कर लेना, कुछ expenses ऐसे हैं, जो आपको capitalize नहीं करना है, although it is in, what, development phase, in development phase हो आप, मतलब ही condition आप satisfy कर रहे हो, development phase में हो, फिर भी कुछ expenses है, expenses, not to be capitalized, as always, कुछ शीज़े आपको common milling, general admin expenses, और allocated overhead, abnormal laws, as always, हमेशा आपको मिलेगा कि ये कहीं पे भी capitalized होता है, आपको दिखेगा नहीं, staff training, आप staff को knowledge दे रहो, ज्यान दे रहो, training दे रहो, that will not be capitalized, advertisement कहीं पे भी capitalized नहीं होगा, तो यहां पे कैसे होगा, marketing expense, and selling expense, ये सारे expenses आप capitalized नहीं करोगे, even it is in development phase, आप advertisement करोगे, भई मैंने ये बना दिया हो, बना दिया, sell कर रहा हो, selling expense लगा रहा हो, general administration, allocated overhead, abnormal loss, ये सारे चीज़ें, अगर development phase में रहेंगे, तो भी आप capitalized नहीं कर सकते, ये, are you getting a point, I hope you are, so what, so we will move to the next part, that is what is termed as subsequent recognition, कैसे होगा, ये, as it is same है, जो हमने subsequent recognition पढ़ा हुआ था, intangible asset, 16, I am sorry, india 16 में, that is tangible asset, अगर आप चाहो, तो मैं फिर से बता दिता हूँ, जी आप तो चाहो गई, फिर भी मैं, एक बार वही पूरी चीज़ रिपीट कर देते हैं, I hope, कितने लोग ये भी होंगे, जो पुराना वीडियो नहीं देखिया होंगे, तो उनके लिए, जो helpful हो जाएगा, दो मैथ़, दो मैथ़ोड है यहाँ पर, एक cost model, that is conventional one, और एक revaluation, यह revaluation जब होगा, तो लगता है, cost model में कैसे हम लोग recognize करते हैं, subsequently, cost model क्या बोलता है, cost model में हम लोग बोलेंगे, cost पर, less accumulated amortization, यहाँ पर depreciation नहीं है यहाँ आगा, और accumulated impairment loss, तो यह हो गई आपकी recognition की value, और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर fair value, फिर वाही less accumulated amortization, less accumulated impairment loss, तो यह value पर recognize करेंगे, यह हो गई आपकी, कि आप subsequent recognition कैसे करेंगे, क्या होगा, यह value आप कैसे लाओगे, और उसकी कुछ accounting treatment है, जो हम लोग बात करेंगे, अभी accounting treatment में दो method है, अब, अगे, accounting treatment, accounting treatment, suppose करी, devaluation model के लिए हम बात कर रहा है, इसमें दो तरीके आपके पास, एक है, proportionate method, इस सारा आपको बढ़ाया हुआ है, और एक है net method, प्रपोर्शनेट में आप क्या करते हूँ, gross block और accumulated depreciation को वहां करते हूँ, तो यहां पर क्या करेंगे, gross block, gross fair value, यहां पर gross fair value, और amortization, accumulated amortization को, change करेंगे, pro rata basis पे इसको change कर देंगे, अगर revaluation हुआ तो, वहां पर क्या करते थे, gross fair value, gross block और accumulated depreciation को करते थे, यहां पर gross fair value और accumulated amortization को change क्या जाएगा, fair value के हिसाब से pro rata basis पे, net method में क्या करते हैं, cancel कर देते हैं, हम लोग accumulated depreciation को, और, cost of asset को revalue कर देते हैं, cost of asset को increase और decrease करते हैं, समझ में आ रहा है आपको, I hope आपको समझ में आ रहा होगा, यह पूरा इंडिया 16 जैसा है, इसलिए मैं थोड़ा से speed में हूँ, थोड़ा जल्दी बता रहा हूँ, क्योंकि हमने उस पर बहुत जादा time already लिया हुआ है, देकि, अब मैं एक बार फिर भी बता में तो पड़े गई हैं, सपोज करी यह existing value है आपकी और यह new value है, यह आपका gross block है, यह आपका accumulated amortization से और यह 90 जाँ आपने क्या कि इसको revalue कर दिया, सपोज करी 2 लाग तो अब यह जो value होगी, यह pro rata basis इसका difference निकालके, यह percentage के इसाफ़ यहां पे increase हो जाएगा, से अगर यहां पे percentage increase हो गया तो यह सपोज करी नहीं लाग रूपर हो गया और यह पचास हजाए, सपोज करी, just for example तो यह pro rata basis पे इन दोनों को बढ़ा दिया जाएगा, are you getting a point और यहां पे जब revaluation होगा, तो आप क्या करो कि सीधा accumulated amortization, account debit करके, तो intangible asset मतलब वहां पे एक क्यूंड amortization से इसको cancel कर दोगी, ठीक है, फिर अगर increase वहा तो intangible asset account debit करके, to revaluation reserve कर लोगा, तो रूंत revalued होगे, increase होगे, तो यह method है, और आप अगर इसके उपर पूरी एकदम डिटील चार्चा करना चाहता है, अगर इसके उपर question और रहेगा, तो हम लोग question पर डिसकस करें, और नहीं तो आप इंडे 16 के part 4 & 5 में एक बार जाकी चेक कर लिए, इंडे 16 के उसमें हमने पूरा एक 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 जामपल लेकर इसको सॉल्ट किया हुआ, अगर आपने होगर आप पुराने वीडियो इंडे 16 भी अगर आपने देखा तो फिर तो कोई दिखकत थी नहीं, ख्री के रिवालूईशन के टॉक्ष्फर भी उसमें बात है, थे लिमें में बताते साथ 1, आपन रिवे लुएशन के क क्या Satan, मतलब अब्वाथ रिवैल्वट हुआ अधांगोड रिवैल्वूट होगा अधार 1st टाइमिवाद्वाध लूप सपोर्ष करी 1st time रिवैल्वेशन विडान और 2nd सब्सेक्वेट फर्स्थ सब्सब्साइब इसमें यह तो अपवाड वोगा यह डाउलोटा अधा सपोस्कर भी अवावलोइशन है यह डाउन डोर्ड है सव ऑपवाट रेवावयशन में क्या होका बेजय कहा मान को ती वावलऋटियोशन को रिईलट करेट करके आपके असीट के वाईली को बढ़ा देड ए अगर लास वार थे पट्ल में टांसफर हो ए लिदी में point okay perfect now move to the next that is what subsequent evaluation you see may as it is valid as I have a decision अब यहां पर क्या होता है अपोर्ड को सब्सक्राइब इसक्राइब और भी वा थो अपोर्ड रिवैलूएशन गो यह अर्लियर क्या होब दूटोर uição अलब पहले भी अपोर्ट रिवालूट हुआ था ये पहले भी डाउनोड रिवालू दूट अब इसमें दो के सोजह नहीं कि है इसमें समस्करी इस अगेन अगर पोर्ट रिवालूट हो गया या फिर डाउनवर्ड होगे इसमें भी दो चीज हो सकती है अगेन डाउनवर्ड होगा मतलब गिरा था पहले भी अभी गिर किया या फिर यहां पे डाउड हो गया मैं को सिच्वेशन को अगर आपको समझाओं बहुत इजी सिच्वेशन है देखिए ट्रांसफर अपॉन रिवालूशन रिवालूशन हुआ तो अगर आपकी एसेट की वैल्यू बढ़े गए तो रिवालूशन रिजर्ब में रिडिट हो जागा एसेट बढ़ जाएगा अग लिकिन अगली बाझ जा फिर से सब्सेक्वेशन हुआ थो सबस्पॉस करें कि हम पहले भी अपर्वाट किया था फिर से अपर्ण हो रहा हैं गले अगर फिर burg ऑपवर्ड हो गया या डाउनवड हो गया है तो इसींकि क्या होगा आपउर्ड होगा तो पहले से भी प्रस्मे norm योरु необход में देदर ही निंट करेंगी अगर डाउंवड होगा तो पहले हम प्रस्मेड से इसको अदजस्पर्ण जो पहले वाला था क्योंकि पहले अपवर्ड हो रखा तो तो रिवालुएशन रिजर्व यहां पे रहा होगा तो पी एल को एडजस्ट करेंगे रिवालुएशन रिजर्व से अगर फिर से बचा कुछ तो पी एल में ट्रांसफर कर दिया जाएगा और अगर अगें यह अपवर्ड हो गया तो रिवालुएशन रिजर्व को पी एल में ट्रांसफर करेंगे अगर फिर से कुछ बचा तो रिवालुएशन रिजर्व में चला जाएगा पर्फेक्ट इत्बल मैं समरी बना देता हूँ बहुत जथा अपवर्ड डाउनवर्ड होगे अपवर्ड का मतलब डाउनवर्ड का मतलब पा नहीं बात भाता हुए पहला केस अगर फिर से अगर अपवर्ड होता है तो रिवालूएशन रिजर्व में ही जाएगा अगर फिर से डाउन्वार्ड होता है तो रिवालूशन रिजर्व में नहीं जाएगा I repeat I mean फिर से अगर डाउन्वोड होता है तो पील में नहीं जाएगा पहले पील के वैल्यू को पहले डिवालूशन रिजर्व जो बढ़ा हुआ उसका घटाया जाएगा अगर कुछ बचा तो पील में जाएगा ठीक है सपोस्कर रिवालूशन रिजर्व में हंडेड है और पील में आ गया 110 तो पहले 100 रुपए इससे सेट आफ हो जाएगा फिर पिल में जाएगा अप मतलब डाउन्वोट था फिर से डाउन्वोट हुए सपोस्कर हो यहां पर 10 रुपरा प्र से यहां पर 100 रुपए डाउन्वोट होगया तो रे घृइज हूआइं पिल में 110 रुपा पड़ा हो गया फिर ऑगर यह अगरल well that is cycle download के case में अपववर्ड हो गया तो यह डिवालूशन रिजब में सपोस्ट करो 100 रुपय है 120 रुपय है तो 110 रुपय प्ल से सट अफ हो जाएगा और जो 10 रुपया बचेगा 120-110 तो हो जाएगा कहां पर रिवालूशन रिजब में नहीं जाएगा कहने के मतलब है कि पुराना का कोई बैक लॉग है तो जैसे यहां पर सेट आफ वह वैसे यहां पर भी सेट आफ हो जाए ठीक है और रिवालूशन रिजब हम लोग OCI में शोग करते हैं इसमें एक कंडिशन थी आपको अगर यादो कि रिवालूशन रिजब हम लोग क्या करते हैं पहले बात तो यह OCI में आता है पील में स्टेट वन प्रॉफिट और लॉस इसको अपन सेल सेल के वाक्त इसको अम ब्लोग रिटेन डर्निंग में ट्रांसफर कर देता है अपन सेल एडिस ट्रांसफर टू रिटेन डर्निंग रिटेन डर्निंग में इसको ट्रांसफर कर दिया जाता है आपके पास एक आप्षिन रहता है यहां पर आप्षिन रहता है बैसिकली कि आप क्या कर सकते हो ट्रांसफर कर सकते हो जो भी access amortization होगा access amortization को आप revaluation reserve से निकाल के retain learning में transfer कर सकते हो each year जब आप revalue करते हो तो आपकी fair value बढ़ जाती है और उसके साथ साथ आपका amortization भी बढ़ जाता है तो उससे क्या होता है revolution reserve भी बढ़ता है तो यहाँ से आप निकाल के से इसको ट्रांसफर कर सकते हैं यह option रहता है आपके पास जैनरली यह आपने पहले बात किया हुआ तो कहने का मतलब यह आई कि आप सेल हुआ तो रिटेंडर निम्ने ट्रांसफर कर दो और एक option आपके पास रहता है कि भाई देखो एक्सेज अमोर्टाइजेशन हो गया है अब बात आती है आपकी अमोर्टाइजेशन की फिर बात करेंगा डिस्क्लोजर की और यह चाप्टर हो जाए अगर फिनिश कॉंसेप्ट सो लेके फिर तो questions आपको इसमें बहुत सारे questions आएं मिलेट नहीं रपाट 13 प्लस 14 25 से उपर ही questions नहीं बहुत ज्यादा ही questions करें पुरा doubt ही clear हो जागा वहां पर आपको आएगा फिर अमोर्टाइजेशन और फॉर्ट इंटेंजिबल एसेट्स इंटेंजिबल एसेट्स का अमोर्टाइजेशन करना है तो चली एक ही करके देखते हैं जैसे गुड़्विल है इसकी पास क्या definite life है कि हम SLM basis लगा पाएंगे नहीं तो यहां पर impairment के लिए हर साल चेक करते हैं यहां पर concept आता है impairment each year गुड़्विल की case में इसकी life जो होती है does not have a definite life तो यह हमेशा impairment के लिए देखा जाएगे कि या impairment हो सकता है या नहीं हो सकता है इसका ठीक है फिर गुड़्विल के अलावा all other जो intangible assets होते हैं जिनके पास indefinite life है मतलब इनकी भी life कोई fix नहीं है यह भी अमोर्टाइज नहीं हो गई तो गुड़्विल भी अमोर्टाइज नहीं होगा और जिसके पास indefinite life है definite life नहीं है ठीक है तो अमोर्टाइज नहीं होंगे और इंपेर्मेंट के लिए होंगे हमेशा कि कोई वैल्यू में इंपेर्मेंट तो नहीं आ गया तो इनके वैल्यू डिक्रीज तो नहीं होगे तो इंपेर कर देंगे अगर किसी की definite life है तो उसमें क्या होगा definite life तो अमोर्टाइजेशन बेस्ट होगा ratio of consumption of asset किसी asset की consumption जैसे वो consume होगा वैसे और अगर year आपको पता है तो SLM वैसे से ratio of consumption यहां पे लिखा हुए ratio of revenue यहां पे नहीं किया गया है I repeat ratio of revenue नहीं अभी तक हमने क्या बात की indefinite or definite indefinite law है तो फिल इंपेर्मेंट होगा हर साल चेक किया जागा अगर definite है तो आप SLM लगा दो और ratio of consumption जैसे जैसे वो consume करें उस ratio में आप उसको amortize कर तो ठीक है तो यह amortization basis होगे ratio of consumption अगर बतलता रहा हो सकता है ratio of consumption कि अजिए कि हम इतना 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 एक साल में मतलब इस साल हमने है जिम कि हम इतना इतना तो चेंज हो गया है कंजंप्शिन का रिशेंज हो गया तो आप क्या करेंगे फिर नया तरीके से आप उसका रिशुन उसको Bali करें आप द्रीату 최सिर नहीं कि नीव belief यह की और उसका जो true threat थो corazón करेंडिर करेंड में डाल despite जिसे प्रेवीन हम ज्यादा करना था तो करेंड प्रियोट कर और बढ़ा देंगे अगर इस पिरियोट कर घटा दी वर लोग उसका इफेट इस सव यह मAI करेंड में डाल दें मैंलम अब कर रहे हो और रिशुर चेंज हो गया तो आप पर रिवाइज इस्टिमेट के हिसाफ से उसको अड़र्जस करना पड़ेगा करेंट पेर में तो क्या अगर तो यहां पर दो मैथड है नहीं SLM और रेशियो अपन्जंप्शन कि का ये रिशो की में थैसलम की केस में में भी होसकता है और रिश्यो कन्जंप्शन की केस में भी होसना और इसमें को चींज होता है तो ईसको माना जागा चेंज चींड़ाइन अस्तुमेट है नौट change in accounting policy यह नहीं है ठीक है तो बेसिकली अमोर्टाइजेशन को अगर कंक्लूड किया तो इसमें कोछ ज्यादा है नहीं दो चीज है इसमें एक अडिफनेट और देफिनेट इसमें दो मैंथड आपको दीज जाते हैं एक असलम और एक रिशी अपंजिम्शन परफेक्ट इंडिफनेट में वहत विल दू इंडिफनेट में विल चिक इंपेर्मेंट इच यह जस्क गुद्विल गुद्विल में आप इंपेर्मेंट चेक करोगी हर सल इंपेर्म कितना हो रहा है ठीक है तो यह होगा आपका अमोर्टाइजेशन कोंस्ट अमोर्टाइजेशन का कॉंसेप्ट इस केस में हम लोग रिवाइज एस्टिमेट से उसको करेंगे और करेंट पिरिएट में उसका इंपक्ट भी डालेंगे अगर कोई भी कम बेसी हुआ है तो फिर अगला कॉंसेप्ट आता है अपना डिस्क्लोजर का लेकिन उसके पहले एक और कॉंसेप्ट है जो की ज्याद कमिशन एक्रिमेंट आपको पता होगा जैसे जो भी रोल्स बनते हैं तोल जो आप से लिया जाता है ताट इस वाल अवाट दो सर्विस कमिशन एग्रिमेंट इसको क्या बोलते हैं पब्लिक प्राइबीट ॢर्टन प्राइब प्राइब पार्टनर्शिप और बॉल्ट क्या हाता है बिल्ट ओन इस ट्रंसफर बेट ओन लीस ट्रंसफर अब इसका एक्जाम्पल अगर आपको हम बता है तो दा इस टोल पॉल रोड्स जो तोल रोड्स बनते हैं मैंजलब रोड्स वन्ते आपसे और लिया जाते है यह अब स्वेसिक्ट्राइब मदलब होता है किया है बेसिकली आप गवर्मेंट हो आपने क्या किया एक प्राइबेट पार्टनर सीप कर लिए आपने किसी और के साथ लागी भाई तुम रोड बनाओ चालिस साल तक टोल ले लो जब आप मतलब टोल फीस कले करो जितना आपका कॉस्ट निकल जाए तो प्राइबेट पार्टनर बोला ठीक हम अपना प्रॉफिट के साथ साथ जब मेरा कॉस्ट और प्रॉफिट निकल जाएगा फिर रोड को खाली कर दें मैं जब टोल फ्री हो जाएगा वरो समझ जब कहने का मतलब यह कि गवर्मेंट को 2001 या 2000 ऐसे कुछ में आया था टोल रोड का कॉंसेप्ट विद्धिस में पहले से भी है गवर्मेंट जब भी रोड बनवाना बनवाती एटीक है तो क्या करती पब्लिक प्राइबेट पार्टनर्सिप करती पब् प्राइबेट प्लेयर की साथ मिल यह बना रही है और प्राइबेट प्लियर का जो भी पैसा लगेगा तो लोड इसको टोल बोला जाता है कि फिया प्लीज एका फूल चार्ज जो भी लगता है उसमें जब आपका कोस्ट और प्रॉफिट जो भी आपका निकल जाएगा तो इसमें टोल रूट के लिए एक अलग सा कांसेप भी दिया हुआ है और अधर के लिए जैसे कि टोल रूट है और इधर सब्सक्राइए अधर पब्लिक यूटिलिटीज हो भी है अधर कि एयर पूर्स तो टोल रूट को स्चेडूल टू में क्या बोला गया है स्चेडूल टू आप दे कमीज आप फ्कॉर्स कमीज एक ट्वेंटी थर्टी यह रिश्य ओफ रिवन्यू में राइट अफ होता है रिश्य ओफ रिवन्यू सपोस करी मेरा कहने के मलब सिर्फ इतना है कि जो भी प्राइवेट प्लेयर इसमें टोल फीज कर रहा है तो उसकी कॉस्ट जो भी लगी उसका हम लोग कैसे राइट आप करेंगे कैसे डपी शेयर करेंगे गृष्य इतना हम साल में कमाएंगे उससे सबसे राइट अब करतेज हैं कभी कम तो कभी बेसी सबोस करीं सब्सका्य गएक 100 के घरवर ऊंधंसकर निवे prison nu में ही write-off होगा यह important चीज है यह exception है यह फिर special चीज इसको दिया हुआ special announce दिया हुआ है मतलब special preference दिया हुआ है गवज़मेंट को मतलब गवज़मेंट बड़ावा देना चाती है इसको इसलिए को तो तो खुआ है और यह recognition इसका कैसे होगा और इसका कैसे recognition होगा और इसका amortization कैसे होगा तो हम लोग क्या पढ़ रहे हैं भी service commission agreement जो कि एक special case है उसमें हम लोग बात करें टोल रूट की और other public utilities की जो public private partnership के थ्रोप बनते हैं इसको recognize करेंगे before date of transit transition तो recognize होगा before date of transition पर बिफोर date of transition क्या होता है कि देखो recognition का basis तो वह यह लिके रिकोगनाइस कैसे होगा रिकोगनाइस होगा बिफोर date of transition बिफोर date of transition मैंतले कि फर्स्टाइम जब applicable होता है फर्स्टाइम इंडियस जब applicable होता है जैसे कि सब्सक्राइब आप पर 1416 से इंडियस अप्लिकेबल हो रहा ठीक है तो date of transition क्या होगी वन फोर फिप्टी तो यहां पर बिफोर date of transition रिकॉर्ड होगा इस फानेंशल यहां पर रिकॉर्ड होगा तो बिफोर होगा तो यह recognition की बात हुई और इसमаздम अगर दिवाखन वैसे होगा सब्सब्सेगाट को मिशन लेगिन यहां पर amortization कैसे होगा यहां पर use करेंग हम लोग ratio of consumption अगर बाद में जैसे कि इनका टोल वाला सारा काम हो गया जब यह पैसा कमा ले अपना चले के प्राइबेट पार्टनर फिर से अगर हम रिकोगनाइज करते हैं तो रिश्य आप कंजम्पिशन के बेसिस पे या फिर असलम बेसिस पे आप इसको अमोटाइज कर सकते हो यहां वहां पे अधर यूटिलीदी टी ती अंशरी इंट्फिर नडश को कैसे रिकोनाइज करें जागा अधर पॉइडवीड अनजिक्शन और पारकूर कर सकते हो और अप्ट दोनों आपके पास ऑप्शन तोंब्स यहां पे पर् ऊप्र करना है यहां पर भीफिवर और और आप्टर फर्स्टाम इंडियस अप्लिकेबल है तो डेटर प्राजिक्शन के पहले भी कर सकते हो और बाद में भी रिकोग्नाइज कर सकते हो और यह कैसे अमोटाइज होगा दाट विल भी रेशियो अप कंजेविशन बेसिस पे और असलम मैं इसको एक बार रिवाइस कर कमिशन एग्रिमेंट इसकी संब्री क्या होगी कैसे होगा यह अमोटाइज कैसे होगा देखो भाई यह अमोटाइज कैसे होगा देखो भाई यह अमोटाइज कैसे होगा रेशियो प्रिवेन्यू के पैसे इसमें दो कैटेग्रीज आप समझे लोग टोल रोड को एक अलग नहीं था जैसे कि तो इसमें दो काटेग्रीज में आप डिवाइड कर लो टोलूट को अपने एक अलग काटेग्री बनाया क्योंकि कपनी जक का शेडूल टू आपको अलग काटेग्री बनाने के लिए बोलता है तो टोलूट हो गया और अधर अधर पब्लिक यूटिलिटी just like airports अब इस case में क्या होगा? towel road को आप कैसे amortize करो इसमें दो काटेग्री है एक initial है और subsequent है subsequent recognition इसमें जो प्राइबेट के हाथ में रहता है तो इसको हम लोग record करते हैं I mean amortize करते है on ratio of revenue के basis पर ratio of revenue के basis पर इसको amortize करते हैं ठीक है मैं ये summary बता रहा हूँ उसके बाद subsequent recognition जब होता है तो यहाँ पे आप SLM लगा सकते हो और ratio of consumption लगा सकते हो यहाँ पे आप ratio of consumption और SLM लगा सकते हो जबकि आप जब initially recognize करते हो पहली बार जब private enterprise के पास रहता है तो उस समय आप ratio of revenue लगा सकते हो एक exception case है और बाकी सारे में कोई दिक्कत नहीं है और रही बात other utilities की तो इसमें हमेशा हमेशा आपको क्या लगाना पड़ेगा ratio of consumption और ratio of consumption और SLM इसमें कोई option आपको नहीं दिया जाता है बस यह रहा conclusion आप आगे बढ़ते अपने service commission agreement में इसको पब्ली प्राइब प्राइब पार्टनर से भी बोलते हैं और बोल्ड भी बोलते हैं और बोल्ड भी बोलते हैं और बिल्ड ओन lease transfer ठीक है सिंपल सब कहने के मतलब है कि private sector से मिल के हम रोट बनाते हैं उनको टोल फीस लेने के लिए लिए अलाओ करते हैं जब वह टोल लेते हैं यहां पर कोई टोल नहीं लगता है तो आपको ratio of consumption और SLM फॉलू करके आप लगा सकते हैं अब होगे हमारा amortization का पूरा point clear अब बात करते हैं अपने disclosure के बारे में disclosure में क्या होगा क्या क्या हमें disclose करना होगा है बहुत ही general सी बात है फिर भी आपको बता देते हैं अब हम अब हम डिस्क्लोजर में हम ही क्या क्या डिस्क्लोज करना पड़ेगा इंटांज्वेल ऐसेट में उसकी कॉस्ट और फिर्वेल्यू उसमें होने वाले addition slash deletion if any closing cost closing cost और फिर्वेल्यू ओपनिंग एक्युमुलेटर देश्टन और अमोर्टाइजेशन यहां पर होगा और दिविंग दियर अमोर्टाइजेशन फिर closing amortization is simple है जैसा कि हमने tangible की case में बता था वैसा ही as it is है बट यहां पर यहां पर क्या है यहां पर आपको अमोर्टाइजेशन लिखना होगा depreciation नहीं लिखना होगा तो यह होगा आपको याद हो तो मैं एक चार्ट बन वाया था टैंजिबल में डिस्क्लोजर परपस के लिए नोस्ट अकाउंट में सेडूल स्टी में भी बात की थी जैसे चार्ट हो जाएगा तो ऐसे यहां पर कॉलम वाइस बन जाएगा जैसे कि यहां पर आपका आज आएगा ओपनि यहां आपको आपका लैली आज आएगा फिर ओपनि एक कुमुलिटव डिप्रूशइशन ने ऐक किमलेटर आंपका आपको एलसे टथा रहे हैं कुलिए एक तो यह तो यह पो तो का इसलोज करना पड़ेगा life of intangible asset अगर definite है तो life आपको बताना पड़ेगा and method applied method applied for amortization जैसे कि ratio of consumption और SLM और ratio of revenue है in case of toll roads as the case may be अगर कोई भी intangible asset use नहीं हो रहा है फो intangible assets are not used are not being used तो उस case में भी आपको disclosure देना पड़ेगा कि यह वाला intangible asset मेरा यूज नहीं हो रहा है ठीक है और एक तो जैसे कि अपने टैंजिबल में disclose किये थे कि restriction कोई अगर restriction and on use तो भी बात आपको disclose करने पर रेस्टिक्शन और यूज वह आपको disclose करना पड़ेगा उसके बाद title of intangible assets वह भी आपको disclose करना पड़ेगा कि इसके नाम पर पर वो है किसी नाम पर वो है मतलब आपका इंटेंजिबल एसेट किसके नाम पर रजिस्टर है टाइटल मतलब होता है किसके नाम पर प्रॉपर्टी रजिस्टर है आपको यह भी disclose करना पड़ेगा measurement policy यह डिट्टो से में जैसा कि टैंजिबल एसेट में था डाट इस इंडियर 16 प्रॉपर्टी प्लांट एन एक्क्यूप्मेंट उसका ही रिप्लीका है वहां से लेके subsequent recognition से लेके आप बात कर लो amortization फिर एक revaluation सारा कुछ वैसा यह तो measurement policy क्या है आपकी जैसे कि cost model of follow करते हो या revaluation model follow करते हो यह आपको disclose करना पड़ेगा ठीक है तो चलिए हो गया अपना बात अभी हमने क्या-क्या बात किया एक बार मैं अगर conclude कर दूँ तो आपको हम लोगों ने आज बात की हम लोगों ने थोड़ा सा बात किया initial recognition की जिसमें हमने दो topic आज कोवर की business combination और self-generated intangible asset फिर हमने बात किया subsequent recognition का उसमें दो model था एक cost और एक revaluation model revaluation में proportionate method था एक net method ठीक है proportionate में gross value of asset को increase करते हैं और accumulated amortization value को increase करते हैं यहां पर accumulated amortization से जो भी intangible asset है उसको write-up करके intangible asset को increase और decrease करते हैं revolution reserve से यह हमने बात किया फिर हमने बात की amortization की amortization में हमने दो बात की एक definite life जिसकी है और indefinite life जिसकी indefinite life में क्या होगा आपको check करना पढ़ेगा impairment इंडियस 36 impairment चीक करना पढ़ेगा लेकिन जिसके पास definite life है definite life में क्या होगा definite life में आप SLM लगा सकते हो या फिर ratio of consumption एक में exception that is store load वहां पर आप क्या लगा सकते हो उसमें ratio of revenue लगा सकते हो because the company is acting को allow करता है एक case अगर इसमें subsequent recognition होगा तब आपको SLM और ratio consumption ही लगाना पड़ेगा ठीक है फिर हमने बात की तो फिर हमने बात की अभी डिस्क्लोजर की तो disclosure में हमने बताई दिया कि आपको क्या-क्या डिस्क्लोज करना पड़ेगा आजसी कॉस्ट हो गया रजाओं यह रहां को की कॉस्ट्राइवाल्यज वैलू एडिश आडिशन दिशन की जो की डिरेक्टी होंगे आपके स्टडी मेटियल से फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो जरूर कमें सेक्शन में बताई है और फिर हम लोग उसके उपर डिसकेशन करेंगे अगर कोई डाउट रहा तो मैं खुद रिपलाई करूंगा और मिलते हैं आप से अगली आप अभी आपको माइन में गया है तो मिलते हैं आप से अगले वीडियो में जिसमें हम लोग बात करेंगे क्वेशन एंसर इल्लस्ट्रेशन डारेक्ट फॉम स्टडी मेटियल तब तक के लिए आप शभी का महारे साथ जूदने के लिए शुक्रिया और बाए-बाए-बा आप